हलो एरिवन स्वागत आप सबका आपके अपनी यूट्यूब चैनल आरके मुनिम केमिस्टी क्लासिस पर हमने जो है अटॉमिक स्ट्रुक्चर शुरू कर लिया था उसी को कंटिन्यू करते हैं दीखिए सबसे पहले दे रखा है प्लांक्स क्वांटम थ्यूरी दीखिए बेसिक जो है अगर हम क्वांटम केमिस्टी की बात करें क्वांटम मेकनिक्स की बात करें तो वहां पर स्टार्टिंग जो थी क्वांटम की वह हम इसी से कह सकते हैं Planck quantum theory अब दिखेंг ग्वांटम थेयरी क्या है Planck ने एक formula दिया energy का जो की है E equals to h new Planck ने क्या करें energy का formula दिया E equals to h new अब यह जो energy है यह किसकी है यह quantum की energy है किसकी है quantum की अब quantum क्या होता है यहाँ पर Planck ने कहा quantum क्या है the smallest unit of energy तो Planck ने ये कहा कि जो energy होती है system की, जो quantize system है या simple हम कहें radiation की energy या system की energy वहाँ पर उसने कहा कि जो radiation की energy है वो small packet या small bundle में transfer होती है और जो smallest unit होती है उस packet की या bundle की जिसको हम क्या कहते है quantum तो energy की कुछ भी value नहीं हो सकती, मतलब random कोई भी value नहीं हो सकती उसकी एक fix value होती है और उस fix value का जो formula है जिसको हम smallest unit जो energy को क्या कहते है quantum और उसका formula क्या है e equals to h new तो दीखिछे अगर singular है तो हम उसको quantum कहते है प्लूरल होगा तो हम उसको quantum कहेंगे तो quantum को कहा है smallest unit of energy तो Planck न ये कहा कि जो energy change होता है एनर्जी जो transition होता या transform होता है radiation के जो energy होती है वो quantum के फॉर्म में exist कि हरती है smallest unit of energy और उस quantum के energy का formula है E equals to h new यइ energy है यह यह वेव nature को बता रहा है किसको बता रहा है wave nature को तो जो नूुय है frequency है वो किसको बता रहा है wave nature को हम यहां कह सकते है dual nature भी हम कह सकते है जिसे light का dual nature होता है वैसे particle का भी dual nature होता है तो यहाँ पर हम क्या करें E equals to h new यह formula है आपके normally यह formula wave nature को बता रहा है ठीक है E equals to h new तो यहाँ पर E energy है H है Planck constant H क्या है Planck constant जिसकी value होती है 6.62 into 10-34 joule into second यह आपको value याद रखनी है exam में जब numerical आता है तो वो h की value नहीं देता है आपको h की जिसको हम क्या करें है Planck constant उसकी value याद होनी चीए साथ में unit भी याद होनी चीए unit भी पूछ सकते है तो इसकी value क्या है 6.62 into 10-34 joule into second यह numerical में value नहीं देता है आपको value याद होनी चाहिए एक simple सा formula और होता है c equals to new lambda c क्या है velocity of light या velocity of radiation new क्या है frequency जिसको हम इंदी में आवरती कहते है और lambda है तरंग धारिया जिसको हम English में wavelength कहते है तो यह simple सा formula है c equals to new lambda और इस formula से new की value क्या जाएगी c upon lambda यह तो formula आपको पढ़ता है e बराबर h new और new को मैं replace करूँगा तो e बराबर hc upon lambda हो जाएगा तो यहाँ पर आपको एक simple सा relation मिल गया कि जो e है energy है वो proportional है frequency के और यहाँ पर हम इसको कह सकते हैं कि जो energy है वो inversely proportional है wavelength के तो यहाँ पर इस पर exam में question पूछा जा चुका है तो यहाँ पर Planck का जो formula directly वो पूछ रखा है कि Planck का energy का formula क्या है तो e बराबर h new और एक numerical पूछा गया है जिसमें यह वाला relation दे रखा है कि जो energy है वो wavelength के inversely proportional होती है मतलब अगर wavelength जादा होगी तो energy काम हो जाएगी wavelength काम होगी तो energy जादा हो जाएगी यह पूछ रहा है एक्जाम है तो यह मैंने आपको clear कर दिया numerical में h की value आपको याद होनी चाहिए तो Planck ने क्या दिया था Planck ने quantum theory दी थी quantum का मैंने आपको मतलब बता दिया एक एनरजी की कुछ भी value पॉसिबल नहीं है fixed value होती है और उस जो smallest इनरजी का formula E बराबर h इसके बाद हम बात करते है बोर model of atom की अब दीखे स्टार्टिंग के जो model आयते है atom का डारिटन का model, plum pudding model रदर फोड मेरडल उसकी मैं बात नहीं करूँगा जो modern concept था वो बोर ने दिया था अब दीखे बोर के model की खास बात क्या थी बोर के model की खास बात ये थी कि वो quantum theory पे based था अब आप कहेंगे quantum theory पे based का मतलब क्या है quantum theory पे based का मतलब ये है कि बोर ने क्या कहा कि electron जो है nucleus के चारो और revolve कर रहा है मतलब चक्कर लगा रहा है अब वो जो चक्कर लगा रहा है तो वो एक fixed orbit में या fixed कक्षा में चक्कर लगा रहा है जिसको हम shell भी कह सकते हैं कोश या कक्षा में क्या कर रहा है चक्कर लगा रहा है अब वो जो कक्षा है वो कुछ भी possible नहीं है उसकी एक fixed value होगी मतलब fixed radius होगी और fix energy होगी, कहने का मतलब यह है कि जो electron नाविक के चार और चक्कर लगाएगा, तो वहाँ पर ऐसा नहीं है कि वो कहीं पर भी और कुछ भी चक्कर लगा दे वहाँ पर एक fix value होगी किसकी shell की radius की यह energy की, तो जैसे मैंने का मानली जी यह नाविक है तो electron इस कक्षा में चकर लगा रहा है इस कक्षा में चकर लगा रहा है तो यहाँ पर कक्षा है fix है ठीक है, उनकी energy fix है तो मैंने कहा कि मानलो इसकी energy E1 है इसकी energy E2 है और इसकी energy क्या है E3, तो कहने का मतलब है क्योंकि कक्षाओं के energy fix है, कोई भी random value possible नहीं है एक fixed value possible है इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि जो बोर model है बोर model is based on quantum theory बोर model किस पे based है quantum theory पर यह concept भी important है exam में question पूछा जा चुका है ठीक है हो सकता है आपके sheet में ना आये लेकिन जो entrance exam था राज संदिनुस्टी का PhD का उसमें पूछा जा चुका है ठीक है तो जो बोर model है वो quantum theory पे based है इसके बाद postulates आते हैं बोर model जो था उसके main postulates क्या है main key points क्या है तो वो हम यहाँ पर discuss करते हैं सबसे पहले दे रिखा है कि electron जो है वो revolve कर रहा है particular orbit में या particular shell में तो जिसमें आपको बताया है कि बोर model का जो basic possibility वो क्या है कि electron जो है नाभिक के चारो और एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहा है अब जब electron जो चक्कर लगा रहा हैं और जब electron उस निष्चित कोश या कक्षा में चकर लगाता है तब उसकी ऊर्ज़जा जो है ना तो घटती है ना बढ़ती है क्योंकि अगर घटेगी वड़ेगी तो उसके जो धूरी है या जो हम कहाएं कि वह variation करेगा उसका एक fix shell है तो जब उस shell में चक्कर लगा रहा है तो उसकी energy change नहीं होती है और वो quantized energy क्या है quantized fix है कि फर्सt shell की energy इतनी होगी second की इतनी होगी थर्ड की इतनी होगी तो हमने क्या कहा फर्स्ट पॉस्टिलेट क्या है electron जो है नावी के चार ओर चक्कर लगा रहा है जो कि एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है और हर कक्षा की एक निश्चित उर्जा होती है इसलिए आपर हमने क्या करें क्या है energy is quantized इसलिए हमने का कि जो बोर का model है based on quantum theory quantum theory पर बेस है quantum theory का मतलब क्या है कि energy की fixed value चल रही है quantized value चल रही है एक random value नहीं चल रही है अब दीके second postulate दे रखा है angular momentum कोण यह समवेग जिसको क्या दे रखा है i omega equals to mvr equals to nh upon 2pi इसका मतलब यह है कि जो कोण यह समवेग है वो h upon 2pi का integral multiple होना चाहिए मतलब कोण यह समवेग जो है जिसको हम कह सकते है mvr यहाँ पर मैंने i omega भी लिख दिया है जो किसके बरावर होना चाहिए n h upon 2pi तो यह एक्जाम में पूछा जा चुका है formula की कोण यह समवेग का formula क्या होगा बोर के साब से तो वो क्या हो जगा n h upon 2pi n क्या है integer है n की value क्या है 1234 जो किसको बता रही है शैल को या कोश को बता रही है n का मतला 1 है मतला प्रथम कोश की बात हो रही है i omega मैंने वैसे लिख दिया है i का मतला moment of inertia यह जड़ा तो आगुण omega है angular velocity है कोण यह वेग m mass of electron v velocity of electron r radius of electron तो यह जो formula है m vr equals to n h upon 2pi यह आपको याद हो न चाहिए अगर मैं कहूँ n की value 1 है तो फощulate वो है, del e equals to e f minus e i equals to h. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जब electron एक निश्चित कोष में या कक्षा में चक्कर लगा रहा है, तब उसकी energy fixed है. मतलब हर कोश की, हर shell की energy क्या होती है? fixed होती है. लेकिन अगर जब तक वो उस कोश में चक्कल लगा रहा है उसकी energy में चेंज नहीं आएगा जैसे मान लीजे मैंने का यह electron first shell में चक्कल लगा रहा है तो उसके energy जो है वो fix रहेगी चेंज नहीं होगी लेकिन अगर यह transition कर रहा है transition का मतलब एक कोश से दूसरे कोश में या एक कक्षा से दूसरी कक्षा में जा रहा है तो वहाँ उसकी energy में क्या होगा चेंज होगा तो जैसे मान लीजे मैंने कहा यह electron यहां से यहां गया तो यह मैंने कहा एन इकोल स्टू वन था और यह है एन इकोल स्टू टू तो यहां आपर मैंने सिंपल लिख दिया है EF-EI क्योंकि notation कहा है कई बर vary कर जाता है किसी में 1-2 होता है किसी में 2-1 होता है कुछ भी हो सकता है तो यहां मैंने टूपे गया है तो इसको मैं E2-E1 लिख सकता हूँ अब यहां पर यह क्या कह रहा है कि जब वो निश्चित कख्षा में चक्कड लगा रहा है तब तो उसकी एनरजी में चेंज नहीं होगा लेकिन जब वो ट्रांजिशन कर रहा तब एनरजी चेंज होगी अब एक कंसेप आगको यह ध्यां रखना है कि जब शेल जो है वो दूर की तरफ जा रहा है मतलब पास वाले शेल से दूर वाले शेल की तरफ जा रहा है तो यहां पर यह क्या करेगा radiation absorb करेगा क्या करेगा radiation absorb करेगा मतलब radiation को क्या करेगा absorb, उर्जा को आउशोशित करेगा photon को absorb करेगा और अगर यह दूर से पास आ रहा है मतलब यहाँ हम क्या कह सकते हैं कि photon absorb कर रहा है ठीक है? और अगर यह दूर से पास जा रहा है तो हम कहेंगे कि photon को क्या कर रहा है? एमिट कर रहा है ये एक concept है यापको ध्यान रखना है कि अगर electron दूर जा रहा है तो यहाँ पर पास वाले कोश्ट की उर्जा कम है दूर वाले कोश्ट की उर्जा जदा है तो अगर ये दूर जा रहा है यआ राया है मतलके कम उरजा से जाधा उरजा पर जा रहा है अवलसीर करिए तो अगर इह पार से दूर जा रहा है तो फोटोन को अम्ट कर रहा है और रेडियाशन को क्या कर रहा है एमिट क्योंकि कई बार क्या है वो जब एनर्जी इस पर निमेरिकल पूसता है तो प्लस माइनस का साइन आ जाता है तो वहां पर आपको एमिट कर रहा है या एमिट कर रहा हoti है या आपको ध्यान होना चाहिए तो यहां पर यह क्या कहना चाहरा है किसे क्वोशम की energy है वो उस दो shell की energy के difference के बराबर होगी तो यहां पर हमने क्या कहा energy difference किसका shell का EF minus EI जो कि किसके बराबर है photon की या quantum की energy है H new उसके बराबर होगी तो यहां पर आपके दो तरह से caution बनते हैं एक concept आपके यह काम आएगा कि photon absorb हो रहा है या emit हो रहा है कि कौन से shell से कौन से shell पर transition हो रहा है उसकी energy कितनी होगी हाला कि value नहीं पूछिए order पूछते हैं वह मैं आपको बाद में बताऊंगा जब energy का हम formula पढ़ेंगे यह concept आपको ध्यान होना चाहिए कि जब electron एक कोश से दूसरे कोश पे जा रहा है तो उर्जा में परिवर्तन हो रहा है और गट भी सकती है और गट भी सकती है अगर दूर जा रहा है तो बट रहा है और पास आ रहा है तो तो जो transition के energy है वो भी fix होगी, यह धियान रखना है, यह क्या कह रहा है कि energy जो है कोश की वो fix है, यह हम कहें quantized है, तो जो transition के energy है वो भी fix होगी, quantized होगी, ठीक है, कुछ भी random value नहीं हो सकती, इसके बाद आगे कह रहा है radius of bore orbit, यह तो main 3 postulates थे, उसके बाद इसने 3 formula दे रहे है radius का, velocity का और energy का, velocity का इतना important नहीं है, ज्यादा question नहीं पूछे गए, लेकिन radius का important है और energy का important है, तो देख लेते हम यहाँ पर, यह कह रहा है radius of bore orbit, तो देखिए सबसे पहली बाद तो radius of bore orbit का मतलब क्या है, कि यह जो नाभी के 4 और चक्कल लगा रहा है electron, इसकी radius क्या है, त circular orbit में चक्कल लगा रहा है, बोर के साब से यह कहा कर रहा है electron, circular orbit में चक्कल लगा रहा है, तो इसकी modulus क्या है, तो तो तृज्या का एक formula दे रखा है, formula क्या है, r equals to h square upon 4 pi square m e square, bracket में लिख दिया, n square upon z, अब यह bracket में क्यों लिखा है, क्योंकि यह value constant है, यह पूरी value क्या है, constant क्योंकि H constant है 4pi square M की value constant है और E constant है तो यहां पर यह पूरे जो constant है उसको मैंने क्या लिख दिया A0 तो यहां पर बोर radius of bore orbit तो यह जो radius हम शब्द लिख रहे है त्रिज्जा की bore की कख्षा की त्रिज्जा तो यह जो त्रिज्जा है यह क्या बता रहा most probable distance ध्यान से सुनना radius जो है वो बता क्या रहा है electron की नाभिक से most probable distance क्या है उसको बता रहा है समझे आई बात तो यहां पर अगर मैं कह रहा हूँ radius of bore orbit इसका मतलब क्या है most probable distance of electron from nucleus समझे आई बात from center of nucleus कह सकते हो कि नाभिक के केंदर से electron की जो most probable दूरी है वो आपके radius कहलाती है यह small concept है यह आपको clear होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है तो radius of bore orbit formula दे रहे का r equals to h square upon 4 pi square m e square अब हाला कि यह जो bracket के अंदर की value है यह पूरा formula यह पूछा नहीं जाता normally लेकिन फिर भी आपको याद अखना है energy के case में एक बार पूछ लिया था ठीक है पूरा formula पूछ लिया था तो आप फिर भी याद कर ले ना एक बार तो r equals to h square upon 4 pi square m e square n square upon z अब इसमें काम की चीज क्या है कि मान लीजिए यह तो बहुत rare पूछा जाए तो पूछा जाए यह normally नहीं पूछा जाता तो हमने इसको क्या कर एक constant value दे दी जिसको मैंने का a naught अब a naught को मैं क्या करा हूँ बोर radius अब बचा n square upon z अब अगर मान लेजिए मैं condition लगा दू कि n की value one है n की value क्या है one है और z की value भी one है जै डी की value भी one है जै की value भी क्या है one है मतलब एम मतलब ground state में है और z का मतलब one का मतलब hydrogen atom है क्या है hydrogen atom तो उस case में जो formula होगा वो किसके बराबर आ जाएगा a naught के बराबर उसके इसमें formula क्या हो जाएगा इसका मतलब क्या है कि अगर मैं कहूं कि hydrogen atom है और electron उसके ground state में है तो वहाँ पर जो radius का formula है वो किसके बराबर आजाएगा इसको हमने बोर radius कहा है यह exam में पूछा जा चुका है कि बोर radius की value क्या होगी सबन में आई बात तो वहाँ पर जब exam में पूछा गया था तो a0 है अब उसकी value पूछ रहा है तो जब हम value रखते हैं इस constant की तो मतलब a0 की value रखते है value यह आ रही है मैंने सारी unit में mention कर दिये ताकि आपको confusion ना हो 0.0529 into n2 upon z अब देखिए यहाँ बर n2 upon z मैंने mention कर दिया है अगर वह कहता हाइडोजन है और ground state में है तो यह value 1 हो जाएगी तो यह के वाल यह रह जाएगा तो यह 0.0529 nanometer एक nanometer बराबर होता है 10 raise to power minus 9 meter 1 nanometer equals 10 raise to power minus 9 meter तो यह आपको ध्यान अगना है अब अगर मैं बात करूं angstrom की तो यह हो जाएगा 0.529 into n square upon z 1 angstrom बराबर होता है 10 raise to power minus 10 meter ठीक है और अगर मैं और change करूं तो यह हो जाएगा 5.29 into 10 raise to power minus 11 n square upon z meter तो यहाँ पर मैंने अलग-अलग unit में mention कर दिया है nanometer में angstrom में और meter में तो अगर वो पूछता है कि बोर radius की value क्या है तो आपको क्या करना यह जो term है यह बोर radius की value बता रहा है condition वो देगा कि hydrogen atom है और ground state में दी भी दे तो आपको वोई मानना by default यह तो value 1 हो जाएगी और यह जो value बचेगी यह जो value बचेगी यह आपकी क्या कहलाएगी बोर radius की लाएगी और बोर radius का मतलब क्या है most probable distance of electron from center of nucleus ठीक है इसके अलावा एक question और पूछा जग्या है expectation value जिसको हम average value भी कह सकते है तो expectation value के अगर हम बात करें तो वहाँ पर वो भी किसकी बात करेगा hydrogen की और ground state की expectation value मतलब average value क्या है most probable अलग चीज होती है average अलग चीज होती है तो अगर most probable पूछ रहा है या आपके radius पूछ रहा है तो A0 है और अगर वो पूछ रहा है average या expectation value तो वो आपके आएगी 3 by 2 A0 ये भी exam में पूछा जा चुका है और ये वाला तो net में भी पूछा जा चुका है net gate में भी पूछा जा चुका है important है क्योंकि ये हमारे normally काम नहीं आता इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये आपको ध्यान रखना है और ये भी आपको ध्यान है कई बार क्या होता है हम फॉर्मले तो याद कर लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं कि बोर रडियस का मतलब क्या और बोर रडियस की वैल्यू किसको कहते हैं, तो इसलिए हम कई भार रटेम नहीं कर पाते हैं, तो यह दोनों कह सकते हैं R is proportional to N square condition क्या है जब Z constant हो जब क्या हो Z constant Z constant का मतलब यह है कि system constant जैसे मैंने का hydrogen है तो hydrogen के लिए Z की value 1 है अब hydrogen में Z की value 1 है वहाँ पर मैं compare कर रहा हूँ N से कि N1 होगा तो क्या होगा N2 होगा तो क्या होगा तो मैंने कहा कि अगर मान लिज़े hydrogen atom है क्या है hydrogen atom यह मैंने system fix कर दिया तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि R1 की value R1 का मतलब क्या है कि जब N की value 1 है जब N की value क्या है 1 है तो यह आ जाएगी आपकी A0 ठीक है और फिर मैंने का R2 की value तो यह आपके क्या आएगी क्योंकि N2 के proportional है तो यह हो जाएगी 4 A0 के बराबर और R3 की value क्या हो जाएगी 9 A0 तो यहाँ पर आप simple सा कह सकते कि जो R है वो proportional है N2 के कब जब Z constant है इसके अलबा अगर मैंने N fix कर दिया या क्या कह दिया N constant है तो उस case में क्या होगा R is inversely proportional to Z उस case में क्या होगा R is inversely proportional to Z जब क्या है N constant है इसका मतलब मैंने क्या कहा कि ground state की मैंने बात कर दी मतलब मैंने क्या कहा N की value 1 है अब system कुछ भी हो system मैं क्या लेख सकता हूँ देखे system की यहाँ पर खास बात है है कि अभी पॉशुलेट्स में आपके limitation आएगी वहाँ पर limitation क्या है कि जो bore model है वो एक electron के लिए ही follow होता है one electron system के लिए तो वहाँ पर आप क्या ले सकते हो या तो hydrogen ले सकते हो या helium प्लस ले सकते हो या lithium 2 प्लस ले सकते हो ETC तो अब यहाँ पर system क्या चल रहा है कि इसके लिए Z की value 1 है इसके लिए 2 है इसके लिए कितनी है 3 है तो अगर मान लीजिए मैं ground state की बात कर रहा हूँ तो मैंने का hydrogen के लिए radius आ रही है A naught तो helium क्योंकि Z के inversely proportional है तो इसके लिए आएगी A naught by 2 और इसके लिए आएगी A naught by 3 तो यह आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर अगर मैं system fix कर रहा हूँ और n की value change कर रहा हूँ तो क्या relation है r is proportional to n square और अगर मैंने क्या करा n constant कर गया system change कर रहा हूँ तो n r is proportional to 1 upon z inversely proportional to z तो यह मैंने आपको करके भी बता दिया कि relation क्या आएगा तो यहाँ पर exam में पूछा जा चुका है ठीक है और अगर दोनों vary कर रहे है तो आपको कुछ नहीं करना जिसे मान लीजिए r2 y r1 यह मैंने कर दिया तो यह हो जाएगा आपके क्योंकि n तो सेम है तो यह हो जाएगा n2 square upon n1 square into z1 upon z2 यह relation आपके आजाएगा हाला कि इतना ज्यादा numerical पूछा नहीं यह rpc ने simple सा r is proportional to n square पूछ रखा है इसके लाबा यह पूछ रखा है और यह पूछ रखा है तो यह थी बात radius की अब दीखे आगे दे रखा है energy of bore orbit अगर हम bore orbit की energy की बात करें तो energy का formula क्या होगा तो दीखे यहाँ दे रखा है energy of bore orbit e equals to minus 2 pi square m e की power 4 upon h square z square upon n square जिसे मैं आप से का कि यह पूरा formula normally नहीं पूछा जाता है लेकिन एक बार पूछ लिया था hydrogen के लिए ठीक है तो यहाँ पूरा formula याद कर सकते हो e equals to minus 2 pi square m e की power 4 upon h square z square upon n square z आप जानते ही है atomic number है यहाँ कह सकते है proton की संख्या n क्या है number of shell या कोश की संख्या ठीक है तो यह formula आपने याद के लिया अब यहाँ पार numerical के point of view से अगर हम बात करें तो यह formula आपके आजाएगा इस constant की value आजाएगी e equals to minus 13.6 into z square upon n square unit है electron volt per atom अब देखें normally यही unit काम आती है इसके लावा आप चाहब तो joule में भी convert कर सकते हो लेकिन वो इतना जादा useful नहीं है दूसरी बात यह है अगर नया caution बनाना चाहती है rpc कि repeated caution ना हो तो यहां से जरूर caution बन सकता है ठीक है तो e equals to minus 13.6 z square upon n square यहाँ पर यह minus sign है minus sign क्या बता रहा है कि finally जो है electron nucleus से bound है तो जो boundation है वो यह sign बता रहा है कि minus sign है तो यह electron जो है bound है nucleus है अगर यह minus की जगे value 0 हो जाए इसका मलता वो क्या हो जाएगा free हो जाएगा क्या हो जाएगा free हो जाएगा अभी हम देखेंगे इसको आगे तो यह formula आपको याद दोना चाहिए और यह भी आप याद कर ले direct पूछा जाए तो आप बता सकते है यहाँ पर साइड में आपको लिख दी value 1 electron volt equals to 1.6 into 10 is from minus 19 Joule यह unit conversion है कि अगर आपको electron volt को Joule में convert करना हो तो आप इस formula से convert कर सकते है अब यहाँ पर काम की बात क्या है कि एक तो मैं आपको भी बताऊंगा कि relation Z square और N square से कैसे vary करेगा यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है कि जो order है energy का क्योंकि minus sign लगावा तो कई बार हम confuse हो जाते है कि बे value जादा है या कमें जैसे for example अगर मैं कहूं कि N की value बढ़ेगी अगर यह minus भूल जाओ तो हमने क्या कहा N की value अगर बढ़ेगी थो energy की value क्या हो जाएगी कम हो जाएगी लेकिन वह माइनस and है वो result को उल्टा कर रहा है तो हम क्या कर रहे है junior कि अगर N की value बढ़ेगी तो energy की value भी क्या हो गी बढ़ेगी क्यों क्यूंकि minus sign अरा है अगर minus sign नहीं आता तो हम कहते है nggak Am एनरजी कम हो रही है लेकिन माइनस साइन आ रहा है तो वहां पर क्या होगा कि अगर एन की वैल्यू बढ़ेगी तो एनरजी की वैल्यू क्या हो जाएगी कम अब यह ऐसा हो क्यों रहा है इसका मैं आपको पूरा बतायता हूं तीनों के ओर दे रहे हैं अगर मैं टोटल का ओडर है वन से ज्यादा टू की टू से ज्यादा थी की थ्री से ज्यादा फोर फाइफ सिक्स और जो इन्फाइनेट है मतलब एन शेल जो है वो इन्फाइनेट है उसकी वैल्यू जीरो आ रहे है इसका मतलब हम क्या मान रहे है कि माइनस में वैल्यू जितनी ज्यादा जायएगी उतनी ही कम हो जाएगी, तो यह आपको दिमागा में के रहे है कि n की value अगर आप बढ़ा रहे है, तो मेगनिट्यूड तो कम होगhet, लेकि तो स्वल कम होगहे है, तो यह आपको पढ़न की value कम हो हीं, तो बढ़त रहे है, तो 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 इनर्जी है वो सेम चल रहा है जो डायरेक्षन है वो सेम कैसे कि पुटेंशन एनरजी का ओडर भी यह है कि फस्ट की ज़्यादा सोरी से ज्यादा से ज्यादा चल रहा है काने इनरजी का चलेगा इन दोनों से दो जैसे तो जैसे से कि वैल्य बढ़ रही है एनरजी की वैल्य बढ़ रही है तो आप थोड़ी दर पहले थोड़ी दर बात देखोगे जब वहां पर हम देखेंगे कि वैल्य बढ़ने से वीलास्यटी कम होती है तो है वैलास्टी कम होगी तो लिम्हींच ताक्षेना. ए हिला सब्धलन गिटर को इस्वेशंथ है क्या है पहले सवारों बडिदी County Master मतलब potential energy जो है वो total energy की दुगनी है और potential energy जो है वो kinetic energy की भी दुगनी है फर्क यह है कि potential energy और total energy माइनस में चल रहे हैं तो यहाँ पर मैंने दोनों के लिए कोई sign लिया मतलब दोनों का sign सेम है टोटल एनरजी भी माइनस में है और पोटेंशल एनरजी भी माइनस में है लेकिन काइनिटिक एनरजी के लिए मैंने यहां माइनस लगा दिया इसका मतलब क्या है कि काइनिटिक एनरजी प्लस में है तो पोटेंशल एनरजी की हो जाएगी माइनस में हो जाएगी तो यहां प पर टोटल एनर्जी के बराबर है लेकिन साइन डिफ्रेंट है तो यह आला कि बहुत ज़्यादा आरपी से नहीं पूछा है लेकिन यह नेट में पूछा जा चुका है यह कंसेट तो इसलिए मैं आपको बता दिया क्योंकि चोटा सा कंसेट है यह आपको पता होना चाहिए त तो वहाँ पर आप क्या करेंगे हाइडोजन अटम है तो जैड की वेल्यू वन हो जाएगी और ग्राउंड स्टेट है तो एन की वेल्यू क्या हो जाएगी वन तो सिंपल सा क्या जाएगा यह बराबर माइनस 13.6 इलेक्रोन वोल्ट पर एटम यह आपकी वेल्यू आजएग कब जब एन कॉंस्टेंट हो हाला कि आपको इससे कंफिस होनी की ज़रुत नहीं कि अब आप कोगे सर एन की वेल्यू बढ़ेगी तो एनरजी की वेल्यू कम हो जाएगी मेगनिट्यूड कम हो जाएगा लेकिन क्योंकि माइनस साइन है तो और और आपको यह धियान रखने ह का एन के साथ और एनरजी का जैड के साथ अब मान लीजिए मैं हाइडोजन की बात करूं मैंने क्या कहा सिस्टम मैंने ले लिया हाइडोजन एटम अब मैंने क्या कहा कि सिस्टम मैंने ले लिया हाइडोजन एटम ठीक है फिक्स मैंने कह दिया कि हाइडोजन एटम है यह मै आप पर जब आप energy की बात करोगे e1 की तो e1 की आ जाएगा minus 13.6 electron volt पर atom ठीक है मैं unit बार पर नहीं लिखूंगा तो मैंने क्या का e1 क्या है minus 13.6 किसके लिए hydrogen के लिए अब hydrogen का मतलब z की value 1 हो गई और मैंने 1 लिख दिया मतलब n की value भी 1 है तो जब दोनों की value 1 करोगे तो यह क्या हो जाएगा minus 13.6 unit बार बार रिपीट नहीं करेंगे यह मैंने का e2 अब अगर मैंने का second shell है तो वहाँ पर energy का formula क्या होगा तो वहाँ पर हो जाएगा minus 13.6 upon 4 क्यों क्योंकि hydrogen है तो z तो fix है और n की value 2 का square किता हो गया 4 अगर मैं कहूं यह e3 है तो यह हो जाएगा minus 13.6 upon 9 और last में जब मैं e infinite करूंगा तो उसकी value 0 आ जाएगी अब यहाँ पर मैं यह आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कही बार क्या होगा कि आप से पूछेगा energy का relation वो क्या क 3 हो सकता है या फिर e2 से e4 हो सकता है और भी कई transition जैसे एक और लिख देता हूं यहां लिख देता हूं इटू से e infinite हो सकता है यह मैं आपको एक transition बता रहा हूँ अब यह मैंने जितने भी transition लिखे है यह नीचे से उपर जा रहे है मतलब 1 से 2 है यह 2 से 3 है यह 2 है यह 2 से 3 है यह 2 से 4 है वो 2 से infinite है तो यह मैंने सारे transition लिख दिया नीचे से उपर जिसमें radiation absorb हो रही है अगर मैं इसका reverse करूंगा तो radiation emit हो जाएगी तो reverse लिख देता हूं 2 से 1 ठीक है यहां पर 3 से 2 यहां पर 4 से 2 और last में है infinite से 2 तो वो क्या पूछता है कि निम्न transition में से सबसे ज़्यादा radiation जो है सबसे ज़्यादा energy किसमें absorb हो रही है तो पहली बात तो आपको ध्यान है जब absorb term काम में ले लिया तो यह वाले transition आएंगे और अगर वो कहरा है radiation emit हो रही है energy की तो यह वाले term काम आएंगे तो अब पहले तो आपके option ऐसे चाट रहे है कि radiation absorb हो रही है या emit हो रही है उसके बाद जब वो ज़्यादा और कम की बात करता है तो दीखिए हमें क्या लगता है कि अगर जैसे मान लीजिए एक है वन से टू अब यह में बात कर रहा हूँ एक मेंने का अब वो पुछेगा कि यह जैसे मान लीजिए चार ट्रांशन है एक दो तीन चार इनमें से सबसे आदा ट्रांशन energy किसकी है अब वो radiation absorb हो रही है तो absorb क्यात कर देगा अब आप क्या सोचेंगे कि इसमें एक और दो एक करूँ तो यहाँ पर e1 कितना आ रहा माइनस 13.6 e2 कितना है माइनस 13.6 divided by 4 तो जब आप इसको solve करेंगे तो यह जगा माइनस 4 ती है 12 चार चुक 16 3.4 आ गया सब मैरी बात इसको जब आप solve करेंगे तो देखे इसकी value कितनी आएगी यह आजाएगे माइनस 1.51 यह मैंने आपको value लिख दी अब यह मैं आपको value क्यों लिख रहा हूँ यह समझाने के लिए कि अब जब आप transition देखेंगे कि ज़्यादा energy का कौन सा है कम energy का कौन सा है तो आप यह देखेंगे कि first की और second की energy कितनी है अगर मैं magnitude की बात करूं तो first की कितनी है 13.6 और second की कितनी है 13.2 तो first और second की जो energy की value आ रही है difference जो magnitude आ रहा है तो देखेंगे 13.6 में से 3.4 माइनस करेंगे तो यह आजएगा 10.2 magnitude की बात कर रहा हूं ठीक है कितना आ गया 10.2 अब यह जो magnitude है यहाँ पर अब आप सोचेंगे कि second की value है 3.4 तो second और infinite का भी जब आप difference नि 1.2 transition दे रखा है तो उसकी energy जादा ही होगी बाकी चाहिए आप 2 से infinite लोग है तो भी 3.4 आ रही है जबकि 1.2 की कितनी है रहे 10.2 तो कहने का मतलब है transition energy जादा किसकी कम किसकी है तो आप देखेंगे starting के जो energy level है उनके बीच में energy difference सबसे जादा है अब आप देखेंगे 1.2 का atom है और second shell है तो उसकी energy क्या होगी तो hydrogen atom है तो Z की value 1 कर दो second shell है तो N की value 2 कर दो कुछ नहीं simple अगर वो कह रहा है कि मालीजी helium है helium 2 प्लस है helium 2 प्लस है और ground state है तो helium 2 प्लस का अंदा HZ की value 2 है और ground state का अंदा N की value 1 है value रखो solve कर दो सम्म्यारी बात तो simple सा आपके relation है जाएगा E is proportional to 1 upon N square और E is proportional to Z square सम्म्यारी बात तो यहां पर वो से numerical पूछ सकता बेसिक से बिल्कुल kinetics में आपको काफी तरह से समझाएता कि आप इसको कैसे जा चुके हैं अब दिखें आगे velocity का formula दे रखा है हाला कि जो questions है वो radius और energy पर जाद आते हैं फिर भी आपको velocity का formula पता होना चाहिए वेलासिटी का formula दे रखा है velocity of electron जो electron नाभी के चारों चक्कल लगा रहा है उसकी velocity क्या है उसका वेग क्या है formula क्या दे रखा है टू पाई E square अपॉन H Z अपॉन N तो यहां पर velocity क्योंकि positive है तो kinetic energy की value भी क्या आएगी positive में आएगी और जो total energy है क्योंकि potential energy और kinetic energy का sum है तो potential energy negative में है तो potential energy negative में और जादा है और kinetic energy positive में और कम है इसलिए total energy क्या आती है नेगिटिव आती है जो है वो है 2.188 इंटो टैंसवार 8 इंटो जैड़ अपॉन एन सेंटिमीटर पर सेकेंड अगर आप सेंटिमीटर को मीटर में करेंगे तो पावर 6 हो जाएगी ठीक है यह आपको ध्यान रखना है अब इसके बाद दे रिखा है शौट कमिंग्स ऑबोर मेडल यहां पर आप स सिस्टम कॉंस्टेंट कर दू तो एन के बढ़ने के साथ वेलस्टी कम होगी और अगर मैं एन फिक्स कर दूँ तो जैड़ के बढ़ने के साथ वेलस्टी क्या होगी बढ़ेगी यह आपको ध्यान रखना है ठीक है यह बेसिक यहां पर फॉर्मले से आपको पता चल रर में हो लेकिन इलेक्टριन एक होना चाहिए तो यह कीवल उसीको explain करता है जैसे मान लीजिए hydrogen है helium प्लस है lithium 2 सबसे वड़ी कमी है क्योंकि आप देखेंगे बहुत सारे elements हैं और इसमें hydrogen को जोड़के सब में एक से जादा electron है तो यह यहां पर basic model देता लेकिन एक electron से सब्सक्राद को explain नहीं करता दूसरा यह कहा है कि यह जिमान effect को और stark effect को नहीं समझा पाता explain नहीं कर पाता अब जिमान effect और stark effect क्या है splitting of spectral lines in magnetic field चुमकिये शेत्र में जो spectrum रेखाए होती है उसका जो lines splitting of spectral lines in magnetic field in magnetic field तो यहां पर अगर मालेजिए कि जो spectrum lines हैं वो split हो रही है कब जब आप magnetic field apply कर रहे हो उसको कहते जिमान effect यह exam में पूछा जा चुक है कि अगर magnetic field में spectral lines split होती है उसको क्या कहते हैं तो उसका answer क्या होगा जिमान effect यह आप से को पुझे जिमान effect क्या होता है तो आप कहेंगे splitting of spectral lines in magnetic field तो यह तो जिमान effect यह exam में पूछा जा चुका है और इसकी कमी क्या है कि यह जिमान effect को नहीं समझा बाया अब अगर मैं कहूं stark effect तो simple सा हो जाएगा splitting of spectral lines in electric field electric शेत्र में अगर spectral lines split हो रही है उसको कहते है stark effect तो यह इसकी कमिया है तो जिमान effect exam में पूछा जा चुका है संद्मियारी बात तो यह थी बात bore model की और उसकी shortcomings की अब जो topic बच रहे है atomic structure में वह बच रहे है quantum numbers और electronic configuration यह दो topic बच रहे हैं दो वीडियो में हमारा theory complete हो जाएगी उसके बाद दो वीडियो हम question के बनाएंगे तो यहां पर दो theory के और दो question के चार वीडियो में आपका जो atomic structure वो क्या हो जाएगा complete हो जाएगा आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए दोस्तों का share कीजिए और अगर आप channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर लिजिए अब दीके जो channel पे नए हैं वो आप क्या करिए channel को subscribe कीजिए उसकी बाद playlist में जाएगे तो वहां पर जो unit मैंने complete करा दिया ह रखिए जैसे आपको kinetics मिल जाएगा उसके बाद आपको electrochemistry मिल जाएगा solution मिल जाएगा thermodynamics मिल जाएगा और जो strategies है जो आरपे से related जो मैंने वीडियो बनाया चाहिए वो syllabus का discussion हो या strategy हो या और भी जो चीजे हो वो मैंने आपको आरपे से school lecturer के जो playlist है उसमें बता रखिए त atomic structure भी मिल जाएगा आपको जो चल रहा है अभी thermodynamics kinetics यह सारे मिल जाएगे और कई बार बच्चे वापस पूछते मैं आपको वापस बता दूं कि जो आपके first grade का जो syllabus है revised syllabus नया जो syllabus है यह मैं आपको complete कराऊंगा और वीडियो जो है totally free है आपको कोई भी चार्ज पे करने की ज़रत नहीं है totally free है तो बस आपको करना क्या है कि चैनल को आप subscribe किजिए और notification का जो bell है उसको hit कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपको notification मिल जाए और जो अब जो चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं वो आप playlist में जाए वहां आपको पुलाने ज जो है वो 2000 रूपीज है वह आपको English में मिलेंगे installment में मिलेंगे और hard copy में मिलेंगे उसके लिए आपको कुछ नहीं करना मेरा जो WhatsApp नंबर है वो मैं description में दे दूँगा उस पे आपको phone पे Google पे या पिर आप ATM कर सकते है 2000 रूपीज उसके बाद आप मुझी क्या करिए मेरे WhatsApp सब नंबर पे अपना नाम और postal address send कर दीजिए उस address में आपको hard copy में जो है नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा installment में लास्ट जो डेट में आपको बताईए नोट्स प्रोवाइड करानी की वह है 15-20 अगस्त 15-20 अगस्त तक में पूरे से पूरे जो आपके नोट्स से syllabus के वह म में उसी के आसपास question पूछे जाते हैं और कई वर question as it is repeat होते हैं तो जब मैं आपको question solve कराऊंगा तो आरपे सी school lecture की जो question है वो भी solve कराऊंगा उसके अलावा भी question solve कराऊंगा इसके अलावा आपको कुछ detail पूछ नहीं है तो आप मुझे मेरी WhatsApp नंबर पर मुझे message कर सकते ह धन्यवाद